Welcome to swami vivekanand institute. स्वागत है आपका swami vivekanand institute में। मेरा नाम है नाज़मीन और आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं heredity के प्रमुख सिद्धांत और इसके अलावा environment क्या होता है, environment के प्रकार कितने होते हैं और इसके बाद में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि heredity और environment में क्या-क्या बेसिकल, बेसिकली डिफरेंस होता है। ठीक है, I hope आप लोगों को इतनी बात समझ आई गई होगी। चलिए चलते हैं पहले सिद्धांत की तरफ। जो लास्ट क्लास थी उसमें हमने आपको समझाया था कि heredity क्या होती है, ठीक है, और सेक्स, सेक्स क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, बच्चा ट्विंस क्या होते हैं, जुड़वा क्या होते हैं, फ्रेटर्नल ट्विंस क्या होते हैं, आइडेंटिकल ट्विंस क्या होते हैं। अगर आपने वो वाली क्लास नहीं देखी हो तो इस क्लास से पहले वो वाली क्लास देख लीजिएगा ताकि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आ जाए। तो चलते हैं पहले, पहले सिद्धांत की तरफ। पहला सिद्धांत क्या बोलता है, ये इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, कभी-कभी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, इसलिए हमको समझना है कि होता क्या है। ठीक है, चलिए पहला सिद्धांत आपका है प्रिंसिपल ऑफ heredity. ठीक है, इसमें आपके पास में पहला सिद्धांत है प्रत्यागमन का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत है? प्रत्यागमन का, इंग्लिश में बोलते हैं principle of, sorry for mistake, principle. ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ रिग्रेशन, इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल ऑफ रिग्रेशन। ठीक है, अब इसके अनुसार क्या होता है, पहले हम इसकी लैंग्वेज बाय लैंग्वेज समझेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि एक्चुअली बोलना क्या चाहता है। ठीक है, चलिए पहला है, ये बोलता है कि विपरीत गुणों का उत्पन्न होना। विपरीत गुण मतलब कि अपोजिट, विपरीत गुणों का उत्पन्न होना यानी कि अपोजिट कैरेक्टरिस्टिक का होना, उत्पन्न होना, यानी तेज बुद्धि वाले माँ बाप के कम बुद्धि के बच्चे होना, बुद्धि बोले तो आईक्यू के बच्चे होना या कम बुद्धि वाले पेरेंट्स के तेज बुद्धि वाले बच्चे का होना। तो बेसिकली प्रत्यागमन का सिद्धांत आपको क्या बोलता है, ठीक है, प्रत्यागमन सिद्धांत के अनुसार ये होता है कि कभी-कभी आप लोगों ने अभी अपने आसपास देखा होगा ऐसे कि कुछ लोग होते हैं या कुछ पेरेंट्स होते हैं जिनका आईक्यू इतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन उनके बच्चों का आईक्यू बहुत ज़्यादा तेज होता है। लाइक मा-, माता-पिता उतना अच्छा नहीं होते पढ़ने में, लेकिन बच्चा पढ़ने में बहुत शार्प होता है। ठीक है, इसके अलावा और भी कैरेक्टरिस्टिक लाइक माता-पिता का कभी-कभी ऐसा होता है कि माता-पिता का स्किन कलर बहुत ज़्यादा वाइट है, ठीक है, और फेयर कलर है, हालांकि स्किन टोन पे कमेंट करना सही नहीं होता है, बट मैं वो नहीं कह रही हूँ, मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल के थ्रू बता रही हूँ कि लाइक अगर किसकी स्किन कलर, किसी पेरेंट्स की स्किन कलर, अ, बहुत ज़्यादा फेयर है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि उनके घर में थोड़ा सा, अ, डार्क स्किन कलर का बच्चा भी जन्म ले लेता है। ठीक है, इसी तरह से तेज आईक्यू वाले बच्चों, अ, तेज आईक्यू वाले पेरेंट्स का जो है, अ, कम आईक्यू वाले, अ, कम आईक्यू वाले बच्चे भी उनके घर में हो सकते हैं। ठीक है, तो ये पॉसिबल है कि बिल्कुल अपोजिट कैरेक्टर के बच्चे भी हो सकते हैं, तो ये भी heredity का एक सिद्धांत है। लेकिन ये होता है कि वो बच्चे फिर अपने माता-पिता से वो गुण नहीं ले रहे होते, उनके फोर फादर से कोई ना कोई कैरेक्टरिस्टिक ले रहे होते हैं। आ रही है बात समझ में?
सॉरी, तो एक बार वो देखेंगे कि बोलना क्या चाह रहे हैं कि है ना, कभी-कभी क्या होता है कि बहुत तेज आईक्यू वाले माँ बाप के कैसे बच्चे होते हैं, लो आईक्यू वाले बच्चे भी हो सकते हैं, और बहुत कम आईक्यू वाले पेरेंट्स के बहुत लो आईक्यू के बच्चे भी हो सकते हैं। आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई होगी, ठीक है। तो इसको कौन सा सिद्धांत बोलते हैं? प्रत्यागमन का, और इंग्लिश में बोलते हैं principle of progression. I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी। चलिए आगे की तरफ। दूसरा सिद्धांत है आपका गोल्टन का सिद्धांत, ठीक है। गोल्टन का सिद्धांत बोलता है, इनके अनुसार जब बच्चे में गुण पिछली पीढ़ी से भी ट्रांसफर होते हैं, जैसे दादा दादी से, तो यह वाला सिद्धांत जो है इसको गोल्टन का सिद्धांत कहते हैं, या जीव गणना का सिद्धांत, इंग्लिश में बोलते हैं बायोमेट्री थ्योरी भी कहलाता है। क्या बोलना चाह रहा है गोल्डन का सिद्धांत? ये बोलता है, जैसे मैंने आपको अभी एग्जाम्पल दिया था, क्या होता है कि कम आईक्यू वाले पेरेंट्स के ज़्यादा आईक्यू वाले, मतलब कि जो जो माँ बाप उतना अच्छा पढ़ने में नहीं रहे, लेकिन स्टिल दे हैव चिल्ड्रन जो बहुत अच्छा अपने एग्जाम में या पढ़ने में बहुत तेज होते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, जो जीन्स होते हैं वो माता-पिता से ट्रांसफर नहीं होते हुए ग्रैंड पेरेंट्स से हो जाते हैं, या उनके ग्रैंड पेरेंट्स से, या कहीं ना कहीं उनकी हेरिडिटी में कोई ना कोई पर्सन ऐसा ज़रूर रहा होगा जिनका आईक्यू तेज होता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये बात समझ आई होगी। लेकिन गोल्डन ने इसी बात को रेक्टिफाई किया, इसी बात को रिकॉग्नाइज किया कि क्या होता है, कभी-कभी पेरेंट्स से बच्चों, पेरेंट्स के जैसे बच्चे नहीं होते, उनके फोर फादर्स जैसे होते हैं। लाइक आपने देखा होगा कि बहुत सारे बच्चे अपने पेरेंट्स पे नहीं जाते, दादा दादी पे चले गए या नाना नानी पे चले गए, ठीक है। तो इस तरीके से भी होता है कि जीन जो है वो फोर फादर से या ग्रैंड पेरेंट्स से भी ट्रांसफर होते हैं किसी बच्चे के अंदर, ठीक है। तो इसी को गोल्टन ने बायोमेट्री प्रिंसिपल कहा, या फिर कि कौन सा सिद्धांत क्या है, जीव जीव सिद्धांत। ये देखिए जीव गणना सिद्धांत भी कहा। आई होप आप लोगों को इतनी बात समझ आ गई। चलते हैं नेक्स्ट सिद्धांत की तरफ, जो कि है आपका बीजमैन का सिद्धांत। अब बीजमैन का सिद्धांत बहुत इजी सा है। बीजमैन ने यह कहा है कि जब तक मतलब बच्चे पैदा हो रहे हैं किसी परिवार में, तो जो बीज कोश होता है, बीज कोश मतलब कि एक तरह से हम मान सकते हैं कि जो जीन होता है, मेन जीन, जिसे किसी भी जीव की संरचना हो रही है, मतलब किसी भी बच्चे की संरचना हो रही है किसके पेट में, माँ के पेट में, तो वो कभी भी खत्म नहीं होता है, ठीक है, वो ट्रांसफर होता रहता है, ठीक है। वो कार्पल्स क्या होता है, वो ट्रांसफर होता रहता है, कब, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी में। तो वो जो बीज है, बीज कोश है, वो कभी भी खत्म नहीं होता है। बेसिकली बीज कोश क्या होता है, जो पौधों में रिप्रोडक्शन के लिए काम में आता है, ठीक है, वो चीज होती है। तो उसी को उन्होंने बीज में ने ये कहा कि हमारे जो human beings है या ऑर्गेनिज्म है, उनके अंदर बीज कोश होता है जो कभी भी खत्म नहीं होता है, वो चलता रहता है hereditary के साथ में। आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई होगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट सिद्धांत की तरफ। नेक्स्ट सिद्धांत है आपका ग्रेगर मेंडल का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, आप लोगों को याद रखना है। ग्रेगर मेंडल का सिद्धांत ये कहता है, तो अब सबसे पहले तो जो ग्रेगर मेंडल है उनके बारे में एक बात याद रखिएगा कि ग्रेग, यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में, याद रखिएगा कि आनुवांशिकता का जनक किसे कहा जाता है। तो आनुवांशिकता का जनक जो है वो ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। ग्रेगर मेंडल जो है आपके आनुवांशिकता के जनक है। तो आप लिख लीजिएगा, साइड में कहीं पे नोट कीजिए, फादर ऑफ किसके, heredity, मतलब आनुवांशिकता के जनक कौन है आपके पास में, कौन है बताइए, ग्रेगर मेंडल। ठीक है, ग्रेगर मेंडल। आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी कि आनुवांशिकता के जनक कौन है, ग्रेगर मेंडल। अब ग्रेगर मेंडल ने क्या किया था, मटर के पौधों पर, किस पर, plants of peas, plants of peas पर अपना एक्सपेरिमेंट करके उन्होंने क्या करा था, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट के पी के या मटर के पौधे लिए थे, उनको अलग-अलग जीन के साथ में अलग-अलग पौधों को रोप करके, पौधों को लगा करके आनुवांशिकी का या hereditary का इफेक्ट देखा था कि आखिर आनुवांशिकता का क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ से एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि मटर के पौधों पर प्रयोग किसने किया था या है ना, तो आप लोगों को याद रखना है ग्रेगर मेंडल ने किया था और ग्रेगर मेंडल को आनुवांशिकता का जनक भी कहा जाता है, father of heredity, right. I hope यहाँ तक बात समझ आ गई होगी। चलते हैं, थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं hereditary के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम चलते हैं environment की तरफ। ठीक है, चलिए आप देखिए यहाँ पे, फिर इसके बाद में थोड़े हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप लोगों को याद रखनी है ये बात। देखिए सबसे पहले तो आप लोग याद रखिएगा hereditary के बारे में, hereditary, ठीक है, इसको hereditary भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा कि क्या बोल रहे हैं। ठीक है, तो hereditary मतलब आनुवंशिकता। उसके बाद बात कर लेते हैं थोड़ा environment की भी बात कर लेते हैं लगे हाथ में, उसके बाद environment को थोड़ा सा डीप में समझ लेंगे, राइट, क्लियर। चलिए hereditary की जब हम बात करेंगे तो याद रखिएगा सबसे पहले जो hereditary है वो बायोलॉजी से आपके संबंधित है, जीव विज्ञान से संबंधित है। ठीक है, hereditary क्या होती है, hereditary में वो सारे गुण, वो सारी क्वालिटीज जो हम अपने पेरेंट्स से बाय बर्थ लेते हैं। हमारा स्किन का कलर क्या होगा, हमारी आईज का कलर क्या होगा, हमारे हेयर्स का कलर क्या होगा, हमारी हाइट कितनी होगी, मोस्ट प्रोबेबली हमारी हाइट कितनी होगी, हमारा मतलब कि फिजिकल डेवलपमेंट किस तरह से होगा, वो बहुत बार मतलब बहुत सारी चीज़ें जो है वो हमारे पेरेंट्स के जीन पर डिपेंड करती है, जो हम उनसे इनहेरिट करते हैं कब, जब जन्म होता है उस समय। ठीक है, तो ये hereditary होती है। अच्छा मुझे एक बात बताइए, अगर किसी की आंखों का कलर ब्राउन है तो क्या वो चेंज कर सकता है? मतलब बाय बर्थ अगर उसका आंखों का कलर ब्राउन है तो वो वैसा ही रहता है through out the life, right.
तो क्या होता है, hereditary जो है वो फिक्स होती है, मतलब जो गुण आपको माता पिता से मिल गए वो मिल गए, ठीक है, उनका आप कुछ नहीं कर सकते। अब जो कुछ भी करेगा आपका environment करेगा, पर्यावरण करेगा, आसपास का जो सराउंडिंग है वो करेंगे। आप लोगों को मेरी बात समझ आ रही है? तो क्या होता है कि जो hereditary होती है वो फिक्स होती है। कैसी होती है hereditary आपकी? फिक्स होती है और या फिर स्टैटिक होती है। स्टैटिक मतलब स्थायी होती है, ठीक है। फिक्स मतलब फिक्स और स्थायी मतलब स्टैटिस्टिक होती है, ठीक है। ये क्या होती है? फिक्स होती है, इसमें आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते। लाइक अगर आपके पेरेंट्स से आपको लो आई लो आईक्यू या हाई आईक्यू मिला है तो उसका आप कुछ नहीं कर सकते। अब जो भी करेंगे आप प्रैक्टिस से, बाहर के environment से जो भी सीख सकते हैं उससे सीख के उसमें आप क्या करेंगे, इंप्रूवमेंट करेंगे जो कुछ भी आपके पास में गुण आपको पेरेंट्स से मिले हुए हैं या नेचर से जो मिले हुए। अच्छा, यहाँ पे एक और बात याद रखिएगा, hereditary जो है वो नेचर से संबंधित, नेचर से संबंधित है मतलब प्र-, प्रकृति संबंधित है, आपको प्रकृति ने डायरेक्ट दी है वो चीज़ें, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा hereditary काउंट इन नेचर है ना, यहाँ पे से नेचर मतलब कि प्रकृति। क्लियर? आगे बात समझ में? नेचर हमेशा कैसे होती है आपकी? अ, प्रकृति, जो आपको कहाँ मिली, बाय बर्थ मिली होती है आपके पेरेंट्स से। बात समझ आ गई? I hope clear हो गया होगा। चलिए चलते हैं environment की तरफ, थोड़ा सा environment की बात कर लेते हैं। environment क्या होता है? जो आपके सराउंडिंग्स पे है, ठीक है, जितने भी लोग हुए, सोसाइटी है, जो भी environment जहाँ पे भी रह रहे, गाँव में रह रहे, शहर में रह रहे, है ना, कहीं पे भी आप रह रहे हो, तो आसपास की जितनी भी चीज़ें जो आपको अफेक्ट करती है, आपके डेवलपमेंट को अफेक्ट करती है, वो आपका environment होता है, ठीक है। तो लेकिन आपने देखा होगा environment क्या होता है, चेंजेबल है, हमेशा environment एक जैसा नहीं होता है, ठीक है। आप फैमिली में रह रहे हो, ठीक है, तो क्या होगा, बाहर का भी environment है, आपके घर का भी environment है, तो वो चेंज होता रहता है। कभी मम्मी पापा बहुत खुश होंगे तो माहौल बहुत अच्छा बना हुआ होगा, या फिर कभी मम्मी पापा बहुत फ्रस्ट्रेट होंगे, लड़ते रहेंगे तो माहौल एकदम से खराब हो गया। तो environment क्या होता है, चेंज होता रहता है, ठीक है। तो ये डायनेमिक है, डायनेमिक है मतलब कि परिवर्तनशील है या बदलता रहता है, चेंजेबल है, ठीक है। तो environment क्या है आपका, परिवर्तनशील है, और आपका hereditary क्या है, स्थायी है। बात समझ आ गई। इसके अलावा क्या होगी, बात करते हैं हम कि environment हमको पोषण प्रदान करता है, नर्चर करता है। करते, क्या करता है नेचर, पोषण देता है। बात समझ आई?
नर्चर करता है। environment हमको पोषण, लाइक हमारा जन्म हो गया किसी घर में, ठीक है, बस इतना काम हो गया। Hereditary का जो भी क्वालिटीज आपको माता पिता से hereditary में रहना लेना थी वो आप ले चुके, वहाँ पे क्या हुआ, आपका आनुवंशिकता का या hereditary का काम खत्म हो जाता है। अब उसके बाद जब जन्म लेने के बाद जो होता है वो सारा काम शुरू होता है आपके environment का, आपके पोषण का, ठीक है। तो environment किस में कंसिडर किया जाता है, आपका नर्चर में। क्या आपको पोषण मिलेगा, सोसाइटी से मिलेगा, माता पिता से मिलेगा, ठीक है। पोषण का मतलब ये नहीं कि सिर्फ खाना पीना मिला, पोषण का मतलब जो आपके ओवरऑल डेवलपमेंट कर रहे हैं बाहरी कारक, वो सब पर्यावरण में गिनती में आते हैं, ठीक है। बात समझ आ रही है? अ, मतलब वो पोषण की गिनती में आते हैं। तो नर्चर मतलब पोषण देना और नेचर मतलब कि जो फिक्स होता है hereditary के थ्रू होता है, वो सारा आपका किस में आता है, नेचर में। I hope आपको यहाँ पे मैंने एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी आपको समझा दिया नेचर और नर्चर का। याद रखना, नेचर मतलब hereditary और नर्चर मतलब environment, ठीक है। ये उस, ये ऑलमोस्ट एक दूसरे को कंपनसेट करते हैं, ये एक दूसरे की, आ, को क्या करते हैं, इन्हेंस करते हैं, इनकी परिभाषा को बताते हैं। I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, नेक्स्ट बात की तरफ कि जब डेवलपमेंट की बात होगी किसी व्यक्ति के, किसकी बात होगी, जब किसी के डेवलपमेंट की बात होगी, किसी बच्चे की डेवलपमेंट की बात होगी। डेवलपमेंट मतलब क्या हो गया, विकास की बात होगी। तो याद रखना विकास जो है वो दोनों से मिलके बनता है, hereditary से भी बनेगा, hereditary से भी बनेगा और किससे भी बनेगा, environment से भी बनेगा। तो जो नेचर सॉरी जो डेवलपमेंट है किसी बच्चे का वो उसके माता पिता से लिए गए गुणों पर भी निर्भर करता है और जो आसपास उसको स्कूल का माहौल, घर का माहौल, सोसाइटी का माहौल, जो वो आसपास के लोगों से सीख रहा है उस पर भी डिपेंड करता है। तो जब hereditary और जब environment ये दोनों मिलते हैं तब जाकर के किसी का डेवलपमेंट, किसी बच्चे का डेवलपमेंट बहुत अच्छा होता है। तो ये बात यहाँ पे आप लोगों को याद रखनी है कि जो डेवलपमेंट होता है वो hereditary और environment का मल्टीप्लिकेशन होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ ctet में, याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि डेवलपमेंट हमेशा याद रखना hereditary और environment का मल्टीप्लिकेशन होता है। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा कि जो डेवलपमेंट है वो hereditary और environment का क्या होता है, गुणनफल होता है या इनका मल्टीप्लिकेशन होता है, इन दोनों के मिलने से, प्लस नहीं होता है। I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई होगी। चलते हैं चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ बातें थी जो आपको याद रखनी है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा और environment को थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं, फिर हम इसकी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और then आपकी बात खत्म हो जाए। अच्छा, environment का और hereditary में एक और चीज़ मैं आपको बता देती हूँ।
वो ये है कि अगर आपको पूछा जाए कि और क्या क्या चीज़ें शामिल होती है, तो आप लोग याद रखिएगा कि शॉर्ट में अगर मैं एक बार बता दूं तो hereditary क्या होती है, जितने भी आपकी फिजिकल अपीयरेंस है, ठीक है, जितने भी आपकी फिजिकल अपीयरेंस है वो आपके, जितने भी आपके फिजिकल अपीयरेंस है वो आपके क्या होते हैं। प्रशांत सर वो बीच में रुक रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है।
आप स्लाइड कर रहे हैं क्या?
नहीं कुछ भी नहीं कर रही हूँ मैं। हाँ स्लाइड तो की है मैंने ये वाली,
म्यूट करें नहीं करें, ठीक है, पढ़ा
नहीं नहीं किया, मुँह चल ही रहा है पक्का।
कोई नहीं, मैं कटिंग कर दूँगा। हाँ
अभी बीच में रुक गया था सर वहां पे,
क्या ये रुका था या ये? हाँ वो एक बार प्रॉब्लम आ जाती है, कोई हल्का सा एक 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 सेकंड के अंदर वो सही हो जाता है।
कोई दिक्कत नहीं है।
जहाँ से आपने रोका था वहीं से चालू कर दो, मैं वो सेट कर दूँगा।
अच्छा हाँ तो आप एडिट कर दीजिए। चलिए चलिए, तो I hope यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गया होगा, ठीक है। तो hereditary और environment की जब बात होगी, जब भी हम फिजिकल अपीयरेंस की बात करेंगे, आँख का कलर, हाइट है ना, स्किन का कलर, बालों का कलर, ठीक है, ये सब चीज़ें जो आपको अपने माता पिता से बाय बर्थ मिली होती है, ये आपकी आनुवंशिकता होती है, hereditary होती है। और इसके अलावा जो आपके आसपास फैमिली है, नेबर्स है, ठीक है, स्कूल में जो लोग हैं, टीचर्स है, आपके दोस्त हैं, ठीक है, इसके अलावा जब आप कहीं आप बाहर आते जाते हैं, जो सराउंडिंग में लोग आपको मिलते हैं, ठीक है, उसके अलावा जो उसमें बाहर का शहर का माहौल हो गया, गांव का माहौल है, तो ये सब आपका क्या होता है, environment की कैटेगरी में आता है, पर्यावरण की कैटेगरी में आता है। और डेवलपमेंट के लिए आपकी hereditary और environment दोनों वैल्यू रखते हैं। I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि environment क्या होता है। एक बार और सीख लेते हैं, वैसे मैंने काफी कुछ यहीं पे सिखा दिया आपको, एक बार छोटा सा देख लेते हैं, कभी क्वेश्चन आ जाए, इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये आपका ये हो गया आपका environment, ठीक है। Environment क्या होता है? अकॉर्डिंग टू वुडवर्थ, जो वुडवर्थ भाई साहब है उन्होंने बताया, उनके अनुसार environment covers all the outside factors. Environment क्या कवर करता है? ऑल द आउटसाइड फैक्टर, जितने भी बाहरी कारक है उन सबको क्या करता है, इंक्लूड करता है। क्या? That have acted on the individual since he began the life.
ठीक है, मतलब वो सभी बाहरी कारक जो किसी इंडिविजुअल व्यक्ति के ऊपर एक्ट करते हैं, उसके ऊपर कार्य करते हैं जब से वो अपनी जिंदगी शुरू करता है। मतलब मान लीजिए कि एक बच्चा है, ठीक है, जब से वो दुनिया में आया तो उसके आसपास के जितने भी कारक है जो उसको प्रभावित करते हैं, जितने भी फैक्टर्स है, लाइक जो उसको आप खाना दे रहे हो, ठीक है, जो अपने माता पिता के साथ में टाइम बिता रहा है, जो अपने पेरेंट्स के साथ में, जो अपने सोसाइटी के साथ में जैसे जैसे बड़ा होता है, तो जिन जिन लोगों से के भी कॉन्टेक्ट में आता है या जहाँ जहाँ भी जिस भी जगह पे वो कॉन्टेक्ट में आता है, जो उसके ऊपर असर करती है, जो उसके ऊपर एक्ट करती है, वो आपका क्या है, environment. कुल मिलाकर के जो बाहरी कारक है वो सभी जो आपके ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली असर करते हैं वो आपके पर्यावरण में आते हैं, environment में आते हैं। और environment डायनेमिक है, चेंजेबल है, याद रखिएगा, ठीक है। Hereditary स्टेटिस्टिक है, स्टैटिक है, है ना, मतलब hereditary स्थायी होती है, परमानेंट होती है। डन, ओके, चलते हैं आगे की तरफ। The hereditary plays its game only at the time of conception, ठीक है। ये मैंने आपको बताया कि जो hereditary होती है, आनुवंशिकता होती है, वो सिर्फ जब रोल प्ले करती है जब बच्चा कंसेप्शन पीरियड में होता है, मतलब गर्भ गर्भ में होता है माँ के, तब तक hereditary के गुण उसके अंदर मिल रहे होते हैं तब तक, ठीक है। और एक बार जब बच्चा जन्म ले लेता है, बर्थ हो जाता है बच्चे का, उसके बाद उसका गेम खत्म हो जाता है, किसका, hereditary का। फिर अब नया गेम किसका शुरू होता है, पर्यावरण का, environment का, ठीक है, ओके। तो आगे की साइड बात करेंगे, afterwards the environment affect the individual, his bodily structure and all of his personality makes and behavior। मतलब उसके बाद किसका रोल शुरू हो जाता है आपका, जैसे बच्चा बाहर आ जाता है तो उसके बाद आपका सारा जो बाहर के लोग हैं, बाहर का माहौल है, जैसी भी चीज़ है, उन सब पे पर्सनालिटी पे, बच्चे की पर्सनालिटी पे उन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी। चलते हैं environment के टाइप्स के तरफ। वैसे यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होता है पर प्रकार से, लेकिन स्टिल आपको पता होना चाहिए कि environment कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो environment जो होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो। एक हो गया आपका इंटरनल environment और एक होता है आपका एक्सटर्नल environment. इंटरनल मतलब आंतरिक वातावरण या पर्यावरण और एक होता है बाह्य पर्यावरण, ठीक है। अब जो आंतरिक वातावरण है या इंटरनल पर्यावरण है आपका, उसमें क्या होता है वो सुनिएगा कि जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है, ठीक है, जब से वो अस्तित्व में आया, एग्जिस्टेंस में आया, जब स्पर्म ओवम मिले और जाइगोट बना, उस जाइगोट से लगा करके जो बच्चा कंसेप्शन पीरियड में होता है पूरा, तो वो वहां पे जो उसके माता से पिता से उसको लाइक माँ जो खा रही है उसका है ना, जो नर्चर ले रही है माँ, जिस तरह से सोच रही है, जो कुछ भी कर रही है, तो वो वाला environment बच्चे के को प्रभावित करता है, ठीक है। तो वो हो गया उसका इंटरनल environment, ठीक है, कंसेप्शन तक का पीरियड, ठीक है। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि मैम ने तो बताया था कि hereditary जन्म से पहले पहले रोल प्ले करती। डेफिनेटली जितने भी जो अंदर के गुण है, जेनेटिक गुण जो है, है ना। बायोलॉजिकल गुण जो है वो सच में कंसेप्शन पीरियड में ही आते हैं। लेकिन यहाँ पे बात करें environment की, तो जब माँ के गर्भ में बच्चा है तो याद रखिएगा जो माँ खा रही है पी रही, माँ तो environment में रह रही है ना, बाहर के कारक उनको प्रभाव कर, कर रहे हैं ना, तो माँ के थ्रू जो पर्यावरणीय कारक बच्चे को प्रभावित कर रहे हैं वो उसका इंटरनल environment होगा, ठीक है। और जब बच्चा जन्म ले लेगा, बाहर आ जाएगा, तो वो उसका कौन सा माहौल हो जाएगा, एक्सटर्नल माहौल होगा, एक्सटर्नल environment होगा। क्लियर। चलिए एक बार definition one by one line by line सीखते हैं, उसके बाद में आगे की ओर चलते हैं, ठीक है। चलिए तो ये देखिए आपका इंटरनल environment जो कि प्रीनेटल होता है, ठीक है, conception to birth nine month, जिसमें माँ का बहुत बड़ा रोल होता है, उनके environment का, माँ किस तरह से खा रही है, पी रही है, रह रही है, उस सब का बच्चे के ऊपर असर पड़ता है, ठीक है। उसके बाद में एक्सटर्नल environment क्या होता है, post natal period. Post natal मतलब कि बच्चे के जन्म के बाद का, आफ्टर बर्थ का। क्लियर, इसे ज्यादा जानने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए I hope आप लोगों को सब समझ आ गया होगा कि मैंने आपको समझाया hereditary के सिद्धांत समझाए, ठीक है, hereditary और environment में डिफरेंस बताया। इसके अलावा मैंने डेवलपमेंट की बात की कि डेवलपमेंट क्या होता है, hereditary और environment का गुणनफल होता है, इनका मल्टीप्लिकेशन होता है। Hereditary भी जरूरी होती है, environment भी जरूरी होता है, जब दोनों अच्छे से मिलते हैं तो क्या बनता है आपका, क्या बनता है आपका डेवलपमेंट, ठीक है। I hope यहाँ तक बात समझ आई होगी। अब चलते हैं कुछ क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में ctet में पूछे हुए हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग टॉपिक को लेकर के अच्छे से हो जाए, ठीक है। चले चलिए बढ़ते हैं। ओके चलिए, ये आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन है, इसको आपको पढ़ना है, इसका आंसर करना है, ठीक है। इंग्लिश में मैं हिंदी भी बोल के आपको समझाऊंगी, समझिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इस तरह से पूछा हुआ है कि the nature nurture debate refers to, जैसे मैंने आपको समझाया ना अभी, जब मैंने आपको hereditary और environment पढ़ाया, मैंने वहां पे बताया था ना आपको कि नेचर क्या है, नर्चर क्या है। नेचर मतलब प्रकृति, hereditary के थ्रू जो चीजें आ रही है, नर्चर मतलब environment के थ्रू पोषण जो आपको मिल रहा है, ठीक है। तो प्रकृति और पोषण, इस बात पे बहस होती है कि प्रकृति का ज्यादा रोल है विकास में या पोषण का बहुत ज्यादा रोल है, ठीक है। तो ये बहस नेचर नर्चर डिबेट चलती रहती है, ठीक है। लेकिन अभी हमको उस पर नहीं जाना है, अभी के लिए हमको ये समझना है कि जो डेवलपमेंट है वो नेचर और नर्चर दोनों पे निर्भर करता है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है ctet के एग्जाम में, पढ़ते हैं ये क्वेश्चन क्या है और देखते हैं आप कितने जीनियस है, आपको टॉपिक कितने अच्छे से समझ में आया है। अगर आपको समझ आया होगा तो आप इसका आंसर बहुत जल्दी कर देंगे। तो देखते हैं आंसर क्या होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है the nature nurture debates refers to, किस पे रेफर, रेफर करती है? Number one genetic and environment, ठीक है। इसका है हिंदी में इसको बोलते हैं नेचर को प्रकृति पोषण, प्रकृति पोषण डिबेट मतलब कि क्या हुआ आपका, आ, प्रकृति डिबेट मतलब कि जो उनके बीच में बहस हो रही है, चर्चा जो हो रही है, ठीक है। तो एक तरह से इसको बोलते हैं प्रकृति पोषण चर्चा जो है वो किससे संबंधित है बताना है। जेनेटिक और environment मतलब कि क्या हो गया, जीव, जेनेटिक्स मतलब जीन और environment मतलब पर्यावरण पे, बिहेवियर और environment पे मतलब व्यवहार और पर्यावरण पे। अगला environment एंड बायोलॉजी, environment मतलब कि क्या हो गया आपका बाहर का पर्यावरण और बायोलॉजी मतलब जीव विज्ञान पे। environment एंड अप अपब्रिंगिंग मतलब बाहर का पर्यावरण और किस तरह से बच्चे की परवरिश हो रही है उस पे, ठीक है। तो सोचिए इस पे क्या आंसर आएगा। मैं आपको दो मिनट दे रही हूँ, आप इस पे क्वेश्चन का आंसर सोचिए, फिर बात करते हैं आगे के। याद रखना, क्रम में याद रखिएगा, नेचर और नर्चर, पहले नेचर है मतलब पहले जेनेटिक्स की बात होगी, फिर नर्चर है मतलब फिर environment की बात होगी। पहले, पहले बाद में उल्टा सीधा क्रम मत कर दीजिएगा वरना आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा, देखिए नेचर मतलब जेनेटिक्स और नर्चर मतलब क्या होता है आपका environment. तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, जेनेटिक्स एंड environment, ठीक है। डेफिनेटली नेचर जो है वो जेनेटिक होता है और नर्चर जो आपको environment से मिलता है। I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई होगी। डन, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको करना है, मैं नहीं बताऊंगी। डन, चल चलिए बताइए, heredity is considered as a social structure. जो hereditary है, hereditary मतलब आनुवंशिकता है, उसका सोशल स्ट्रक्चर है, मतलब कि सामाजिक संरचना है। देखते हैं क्या आंसर है इसका, क्या टॉपिक है। पहले तो ये देखिए, सेकेंडरी होती है, डायनेमिक होती है मतलब परिवर्तनशील होती है, सेकेंडरी मतलब दूसरी होती है, ठीक है, मतलब कि सेकेंडरी रोल प्ले करती है, अदर कोई रोल प्ले करती है, ठीक है, अन्य। अगला है स्टैटिस्टिक मतलब स्थायी होती है, डायनेमिक मतलब परिवर्तनशील होगी। इसके बाद में आपका प्राइमरी मतलब प्राथमिक होगी। आप लोगों को मेरी बात समझ आई? ठीक है, चलिए बात करते हैं आपसे क्या है कि सबसे पहले बात करें सेकेंडरी की, डायनेमिक की, स्टैटिक की और प्राइमरी की। तो जब मैंने आपको hereditary और environment के बारे में पढ़ाया था, अभी मैंने आपको बताया था कि जो hereditary है वो क्या है, आपकी स्थायी होती है, बताया था ना। क्यों? क्योंकि ये चेंज नहीं होती। एक बार जो माता पिता से आपको क्वालिटीज मिल गई वो मिल गई, आप अपनी स्किन का कलर चेंज नहीं कर सकते, आप अपनी आईज का कलर चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। बात समझ आ रही है? अब ये मत बोलेगा कि मैम ये कर लेंगे, लाइक है ना किसी बड़े साइंटिफिक लैब में चले गए तो वहां जाकर के सब कुछ पॉसिबल है। यस पॉसिबल है, बट वो एक अलग बात हो जाएगी। लेकिन जो आपको जेनेटिकली मिली है, ठीक है, जो आपको नेचर से मिला है वो कभी चेंज नहीं होता। आप थोड़ा बहुत चेंज करवा भी लोगे तो जो परमानेंसी है वो कभी खत्म नहीं होगी जो नेचर ने हमको दी है। गेटिंग माय पॉइंट? तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा स्टैटिस, स्टैटिक मतलब स्थायी। क्या मतलब है कि जो heredity है वो heredity जो है वो स्टैटिक होती है। सो, उसका जो क-, जो उसकी स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, स्थायी होता है। देन चलिए चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर दीजिए, which of the following is predominantly a heredity related factor. बताइए इनमें से कौन सा एक आनुवंशिकता से संबंधित फैक्टर है। देखिए क्वेश्चन और आंसर कीजिए इसका। Colour of the eyes, participation in social activities. Colour of the eyes मतलब आपकी आँखों का colour, participation in social activities मतलब सामाजिक क्रियाविधि में भाग लेना, एटीट्यूड टुवर्ड्स पीयर ग्रुप मतलब कि जो आपके आसपास का दोस्तों का ग्रुप है उसमें आपका जो एटीट्यूड है वो, थिंकिंग पैटर्न मतलब आप किस तरह से सोच रहे हैं, सोचने का जो पैटर्न है वो। बताइए क्या होगा heredity से संबंधित। देखिए पार्टिसिपेशन इन सोशल एक्टिविटीज, ये तो क्या होगा आपका environment का हो गया पार्ट, है ना। ये वाला भी आपका किसका पार्ट हो गया, आप किस तरह से एटीट्यूड दिखा रहे हैं, ये भी आपका environment का पार्ट है। थिंकिंग किस तरह से सोच रहे हैं, ये आपका, ये भी आपका किसका पार्ट है, environment का, क्योंकि आप समाज के बारे में सोच रहे हैं। तो ये भी environment, ये भी environment और ये भी environment. अब बच क्या रहा है आपका कलर ऑफ द आईज। तो कलर ऑफ द आईज आपका किससे रिलेटेड फैक्टर है, heredity से रिलेटेड फैक्टर है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के हमने क्लास में डिस्कस, डिस्कस किया heredity के सिद्धांत, ठीक है। तीन सिद्धांत के बारे में मैंने आपको बताया। मैंने आपको ये भी बताया कि आनुवंशिकता के जनक कौन होते हैं, कौन है फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन है आपके, सॉरी फादर ऑफ heredity कौन है आपके, बताइए। फादर ऑफ heredity किसको कहा जाता है, मेंडल को कहा जाता है। इसके बाद में मैंने आपको कुछ, अ, environment, अ, heredity और environment के बारे में डिफरेंसेस बताए। उसके बाद हमने environment के बारे में सीखा कि environment क्या होता है, इसके प्रकार क्या होता है, कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए। आई होप आज की क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी। Thank you so much for watching and keep learning. Last बात मैं एक बार बोलूँगी बच्चों कि याद रखिएगा कि ज़िंदगी में कभी भी आप लोग कोई टारगेट रखे हो ना, तो उसके लिए पूरा डेडिकेशन और पूरी हिम्मत दिखाइए, पूरी मेहनत कीजिए। बहुत बार ऐसा होता है कि नहीं मन करता पढ़ने का, लाइक क्या मूड नहीं है, मन नहीं कर रहा, या फिर घर में कोई परेशानी आ गई, या फिर फिनेंशियल कोई इश्यूज है, तो वो हमको इमोशनली इतना ज़्यादा ब्रेक डाउन करते हैं कि हमारा, हमारा जो रियल मकसद है, जो हमारा रियल एम है, उससे हमारा ध्यान भटक जाता है, हम डिमोटिवेटेड हो जाते हैं, ठीक है। याद रखिएगा जो कुछ बदलना है वो हमको बदलना है।
जो कुछ कर सकते हैं वो हम कर सकते हैं, कोई बाहर का इंसान आकर के आपके लिए कुछ नहीं करेगा। इसलिए अपने लक्ष्य के प्रति, अपने एम के प्रति, आपका जो गोल है उसको लेकर के आपको ज़रा भी लापरवाही नहीं करना है। प्लीज़ पढ़िए, एग्जाम आने वाली है, दिसंबर में आपका एग्जाम होगा डेफिनेटली, तो प्लीज़ मेहनत कीजिए और इन सब जर्नी में हम सब आपके साथ हैं। तो कुछ भी प्रॉब्लम आती है किसी भी टाइप की, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा, we will definitely help you, ठीक है। सो बने रहिएगा हमारे साथ में और uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, keep learning, keep motivated.